नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। पास्ट लाइफ रिग्रेशन को दोस्तों बहुत लोग इस तरीके इसलिए करना चाहते हैं क्योंकि अगर उन लोगों ने किसी अपने को खोया है तो उससे उनको कुछ मदद मिल सके, या फिर कुछ लोगों को मानसिक बीमारियां होती है उस तरीके से भी वो मतलब उस पल को देखने के लिए करने की कोशिश करते हैं। एक ऐसी केस हमने देखी थी दोस्तों, मैंने पहले आपको वो डिटेल में कहने की कोशिश करी थी एक अलग वीडियो में। वो केस कुछ इस तरीके से थी कि जहाँ पर वो एक लड़का था, उसने अपने भाई को खोया था, उसके भाई ने सुसाइड किया था, उसने आत्महत्या की थी और उसके बाद ये उसके लिए बहुत ही ज़्यादा दुखी था और उसके माता पिता भी बहुत दुखी थे। और जब उसने अपना पास्ट लाइफ रिग्रेशन किया तब इस इंसान को दोस्तों इसके सामने कुछ ऐसे बातें आई कि वो उसको मतलब उसको सच ही नहीं लगा कि ऐसे भी हो सकता है, या फिर उसने सोचा भी नहीं था कि ऐसे भी मतलब ऐसे कैसे हो सकता है। तो क्या हुआ दोस्तों, जब उसने अपना पास्ट लाइफ रिग्रेशन किया तब उसको ये बातें पता चली कि बहुत सारे जन्मों में इसने खुद ने मतलब सुसाइड किया था। बहुत सारे तकरीबन चार पाँच साल मतलब जन्मों में उसने सुसाइड ही किया था ज़्यादातर। और वो हमेशा यही सोचता था कि मैं इससे बाहर आ जाऊंगा, मैं इससे बाहर आ जाऊंगा, बाहर आ जाऊंगा मतलब मेरे सामने कैसे भी पल आए मैं अपने आप को ख़त्म नहीं करूंगा। उसके जीवन उद्देश्य को पूरा करने के लिए जो भी मतलब संघर्ष उसके आत्मा ने चुना था उसको वो बहुत ही अच्छे से पूरा करेगा। इस इसी तरीके से हमेशा वो सोचता था, लेकिन उसको पूरा ही नहीं कर पाता था। तो इस जीवन में क्या हुआ दोस्तों, कुछ ऐसे हालात उसके जीवन में आ गए कि बहुत ज़्यादा चांसेस होते कि इसका भाई इस दुनिया से चला जाए सुसाइड से, और वो इस दुनिया से चला गया दोस्तों सुसाइड से। और उसके बाद इसको जीना पड़ा क्योंकि कहीं ना कहीं इसको माता पिता को संभालना था, अपने परिवार को संभालना था, क्योंकि वो लोग बहुत ही ज़्यादा दुख में थे। तब इस इंसान को दोस्तों पास्ट लाइफ रिग्रेशन में ये पता चला कि अगर कोई इंसान सुसाइड करता है तो वो बस सुसाइड करके वही इस दुनिया से चला नहीं जाता दोस्तों। कहीं ना कहीं बोलते हैं ना कि उसका जो परिवार है, उसके माता पिता है, वो हमेशा के लिए तिल तिल रोज़ मरते हैं दोस्तों। ये खुद मैंने भी ये सब बातें देखी है। तो उस इंसान को ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं उसके आत्मा बहुत ही गहरे गहरे से मत गहरेपन से इन सारी चीज़ों को समझे, इसलिए उसके जीवन में कुछ ऐसा पल आया था दोस्तों। इसलिए वो मतलब सारी चीज़ें उसने सीखी पास्ट लाइफ रिग्रेशन में। और उसने ये कहा है कि सुसाइड करने के बाद उसके घर पे क्या मतलब हालात बन जाते हैं, लोग उसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, और जो लोग भी है कितने दिन समझाएंगे, थोड़े दिन होने के बाद वो अकेले ही उनको अपने लाइफ में आगे बढ़ना पड़ता है। तो इन सारी चीज़ों को वो अपने माता पिता को कुछ संभालने की कोशिश करे। इसलिए दोस्तों उसके जीवन में ऐसे पल आए थे जहाँ पर तुमने देखा ना कि कितने पहले के जीवन में तुमने सुसाइड किया तब तुम्हारे करीबी लोगों पर क्या गुजरी होगी, आज वो सारी चीज़ें तुम खुद भुगत रहे हो। इसलिए ऐसा कोई भी कदम तुम मत उठाना कि तुम्हारे क-, परिवार को मतलब इस तरीके से रोज़ हमेशा के लिए दुख में तुम डुबा दो। इस तरीके से उसको संदेश मिले थे उस पास्ट लाइफ रिग्रेशन में। तो ये जो कहानी है दोस्तों, हम सबको कहीं ना कहीं हमें यही संदेश देती है कि हम ऐसा अपने साथ कुछ भी ना करें जिससे हमारे परिवार वालों को कुछ दुख हो। बहुत बार ऐसे जो कारण होता है दोस्तों, सुसाइड के भी कारण कहीं ना कहीं उससे हम रास्ता निकालने की कोशिश कर सकते हैं या फिर कहीं ना कहीं उसका सामना करके हम आगे भी ज़रूर बढ़ने की कोशिश कर सकते हैं। आप ऐसे मत सोचना कि अगर वही चीज़ मतलब जिसके वजह से आज हम दुखी है उसके लिए अब कोई भी रास्ता नहीं बचा, ऐसे आप मत सोचना। जितना हो सके ऐसे वक्त में आपके जो परिवार वाले लोग हैं, जो दिल से आपके साथ सच्चा प्यार करते हैं, उनके मन में आपके लिए निस्वार्थ प्यार है, ऐसे लोगों के लिए आप जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश करना। क्योंकि सुसाइड करके कोई भी मतलब मतलब बोलते हैं ना कि कोई भी टेंशन ऐसा नहीं है कि जो नष्ट हो जाएगा। जैसे मैं अगर दुखी हूँ अपने जीवन से, किस कोई मतलब मेरे सामने परेशानी है और जो सुसाइड कर रहा हूँ, तो वो सारी चीज़ें फिर से मुझे आकर इस पृथ्वी पर उन सारी चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। मतलब वो जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुई ही नहीं। और इसमें और भी एक बहुत बड़ी चीज़ होती है कि जैसे अगर मैं सुसाइड करूँगा किसी भी कारण की वजह से, तो मेरे जो करीबी लोग हैं उनको जो दुख मिलेगा उसके बारे में हम कभी भी नहीं सोचते। तो कम से कम उनके लिए उनको सोच कर आप ऐसा भी कभी कभी मतलब इस सारी चीज़ों को हमें नहीं सोचना चाहिए। वो जो लड़का सीखा वो सच में बहुत बड़ी बात थी कि हम नहीं सोचते, जो भी सुसाइड करता है वो अपने ही दुख के बारे में ज़्यादातर सोचता है। लेकिन ऐसे आप मत सोचो, जो भी आपके करीबी लोग हैं उनके बारे में आप मतलब जितना हो सके सोचने की कोशिश करें। कुछ लोग ऐसे भी बोलते हैं कि मेरा तो कोई कभी करीबी ही नहीं है जो मेरे बारे में मतलब सोचे या फिर मुझे निस्वार्थ प्यार करे। तो मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि हाँ ठीक है, ये बात हो सकती है कि आपके लिए सच हो, लेकिन ये भी बात सच है कि अगर हम इस दुनिया से चले गए तो इससे कुछ भी हमारे आत्मा को लिए फ़ायदा नहीं होगा इस तरीके से अगर चले गए। इसलिए अच्छा यही है कि इस परिस्थिति का हम सामना करें। हमारे जीवन उद्देश्य के लिए हो सकता है कि ये दुख बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण था, इस दुख का अगर हम सामना करके आगे बढ़ेंगे तो हम बहुत ही अच्छे गति को जा सकते हैं। और दूसरी बात कि अगर हम सुसाइड करेंगे तो वो ही दुख लेकर हमें फिर से आना पड़ेगा, उसमें कुछ भी चेंजेस नहीं होंगे। इसलिए ऐसा कदम हमें कभी भी नहीं उठाना दोस्तों जिससे हमारे आत्मा को बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो और हमारे हमारे जो करीबी लोग हैं उनको कुछ दुख हो। ऐसा कुछ भी कदम हमें जीवन में नहीं उठाना दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगली वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे। तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।